नमस्कार दोस्तों स्वागत है पीडी केमपस के यूटूब चैनल पर आज हाजिर है आपके सामने एक बहुत पॉजिटीव ख़बर के साथ बहुत अच्छी ख़बर के साथ उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो शरकारी नोकरी का संच सपना देख रहे हैं खास दोर से हर्याणा में पूलिस में लगने का सपना देख रहे हैं हर्याणा के मुख्य मंतरी स्रीमान मनोहरलाल खटर दवारा एक बहुत बड़ी खोशना की गई क्या थी वो घोशना, किस से सम्बन दिती, क्या उसमें खास कबर थी, क्या आच्छी कबर थी, वो सारी हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें पूरी जानकारी के लिए वीडियो को लास तक देखना सही रहेगा आपके लिए ताकि आप पूर जानकारी प्राप्त कर सकें चलिए शुरू गरते हैं आज की वीडियो को क्या खबर थी उसमे धान देते हैं हर्याणा के मुख्यमंत्री स्रीमान मनोहरलाल खटर ने कल यानि की 9 जनवरी को हर्याणा पुलिस के 86 वे बैच के रिक्षान समारों पर, मतलब पासिंग आउट प्रेड में शामिल हुए, उसी पासिंग आउट प्रेड के दुरान उन्होंने एक बहुत वड़ी घोशना की औ ससी को एक प्रोसीजर और गाइडलाइन जारी करने के लिए कह दिया गया है, जैसा कि हर्याणा के मुख्यमंत्री ने बताया, अब अच्छी खबर ये है कि लंबे समय तक इंतजार नहीं करना पड़ेगा, जो अभी अर्ती लगातार त्यारी करेंगे, वो एक साल नहीं तो पास आउट हुआ, और तीसरे बैच की वकेंसिया अनौस हो चुकी है, ये भी सिडूल में है कि मार्च के महिने में पेपर होगा, जो पिछली भरती है, उसका पेपर भी मार्च 2020 में होने की पूरी पूरी संभावना है, इसलिए सभी स्टूडेंट्स त्यारी में जुटे ह हुए है, और आगे की अच्छी खबर ये है कि अब ये वकेंसिया हर साल निकलेंगी, आज के सभी न्यूजबेपर में ये खबर चाही हुई थी, चाहे इंगलिश का न्यूजबेपर हो, चाहे हिंदी का न्यूजबेपर हो, सभी में इसकी संपूर्ण जानकारियां दी देखें, उनके द्वारा दी गई संपूर्ण जानकारी जो थी उस पर डिसकस कर लेते हैं, चलिए देखते हैं ये वीडियो जो उन्होंने ब्यान दिया ये पासिंग आउट प्रेड रही, उसी दोरान काटर साहब महां मौजूद थे इसे पहले भी एक भर्ती पिछले बाद की थी पानजार से भाईयों की और ये तुसरी भर्ती है इसमें सब्सक्राइब के लिए, आज जिन में से पाच जार लोगों को पासिंग आउट का तीन स्थानों के उप्रेड काले कम हुआ है, और छे सो लोग हैं, जो की प्रेड करों ये प्लेड चल रही है, तो पूर का आगे प्रेकर कम होगा, और इस क्राउट को लगातर बनाए रख कि लुग के उन्यवाद में अगरे और इसी करम को फार्साल करते रहेंगे, तकि आज के समय में पंदरासों से लेके दो जार लोग तेटाब हो जाते हैं, और इक थीन आजार, साड़े तीन आजार लोग नहें पटते रहें, तकि हमारी जो आने बले, सब्सक्राइब यह थी आज की पोजिटिव न्यूज जो आप लोगों के लिए बहुत जरूरी थी और बहुत महत्रपूर थी उमीद है कि आपको पसंद आई होगी पसंद आईगी तो वीडियो को लाइक कीजिए अगली पोजिटिव न्यूज के साथ फिर से मिलते हैं तब के लिए जय हिंद नमस्कार बाई बाई पहरे दोस्तों